Welcome dear students, आप सभी का स्वागत है R S sir YouTube channel पर और हम आ चुके हैं अभी लाइव एक नए सेशन के साथ में, एक नई क्लास के साथ में आप सभी के सामने हम लाइव हैं। आज का जो सेशन आप लोगों के लिए होगा वो आपका सेकंड पार्ट होगा हाइट एंड डिस्टेंस का। हालांकि ये वाली क्लास आपकी एक क्लास के अंदर खत्म हो सकती है, लेकिन आपका इसमें थोड़ा सा जो कॉन्सेप्ट है डायरेक्शन रिलेटेड क्वेश्चंस जो है वो आपके पास बचे हुए थे, तो वो हम इस सेशन के अंदर आपको कवर करवाएंगे, क्योंकि कोई भी पार्ट हमारा रहना नहीं चाहिए, क्योंकि उसके बेस पर प्रीवियस ईयर के अंदर कुछ क्वेश्चंस आ रखे हैं, है ना। एक तो आपका सबटेंडेड एंगल के बेसिस पर कई क्वेश्चंस आते हैं, अब वो हम करवा, कवर करवाएंगे। एक रिफ्लेक्शन के बेसिस पे जो क्वेश्चंस आते हैं वो कवर करवाएंगे, और एक और आपके पास होता है डायरेक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम्स जो होती है उनके बारे में हम चर्चा करेंगे आज के सेशन के अंदर। तो मैं चाहूंगा फटाफट से हमारे सारे जो सोल्जर्स हैं वो लाइव आ जाएं और हम स्टार्ट करते हैं आज का ये बेहतरीन सेशन आप लोगों के लिए। बेटा अगर हम मैं बात करूं एयरफोर्स और नेवी के रिगार्डिंग, हमारा Technical जो बैच है उसकी कॉन्सेप्ट का जो सेशन होता है वो होता है सुबह नौ बजे की क्लास में, और वो रहेगा आपका वाई टी पर रहेगा, और उसी का प्रैक्टिस सेशन जो है वो आपका थ्री पी एम पर होगा और वो होगा MY RISING INDIA Application के ऊपर। इसका मतलब कॉन्सेप्ट का जो सेशन है वो तो आपका यूट्यूब के ऊपर चल रहा है और प्रैक्टिस जो है वो आपकी, अ, MY RISING INDIA हमारा जो एप्लीकेशन है वहां पे चल रहा है। NDA के रिगार्डिंग अगर मैं बात करूं, कॉन्सेप्ट का क्लास वन पी एम पर, जो क्लास आप ये देख पा रहे हो, और इसका रेस्पेक्टिव जो प्रैक्टिस सेशन होगा वो आपका फाइव पी एम पर होगा और वो होगा MY RISING INDIA Application के ऊपर। तो इस चीज का विशेष तौर से आपको ध्यान देना है। कॉन्सेप्ट पढ़िए वाई टी पर अच्छे तरीके से, प्रैक्टिस करिए, टाइम मैनेजमेंट एक, अ, सिस्टमेटिक पोल सिस्टम के साथ में MY RISING INDIA Application पर। ये है MY RISING INDIA Application, Google Play Store पर अवेलेबल है, आप डाउनलोड करिए, इंस्टॉल करिए इसको। और यहाँ पर कृष्णा लाइव जो बैच है इस बैच के साथ में आप ज्वाइन करिए, क्योंकि कृष्णा लाइव बैच में ही हमारी प्रैक्टिस अभी हो पा रही है। यहाँ पर आपको हम लाइव प्रैक्टिस करवा देते हैं, उसके अंदर आपका पोल सिस्टम होता है, आपका नेगेटिव मार्किंग के साथ में एक लीडर बोर्ड जनरेट हम करते हैं, फाइनल स्कोर आपका ऑल इंडिया रैंक के साथ में। तो ये सिस्टम आपका बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है, आपका जो टाइम है वो मैनेजमेंट करना सिखा देगा, क्योंकि पोल सिस्टम आपको कुछ सेकंडों के लिए दिया जाता है जिससे आप क्वेश्चन को फास्ट करेंगे। नेगेटिव मार्किंग है तो आप एक्यूरेसी के साथ में काम करने की कोशिश करेंगे। ये डेवलपमेंट इसके अंदर है। अगर आप किसी भी बैच को एनरोल कर लेते हैं तो उसके ऊपर स्टार्ट लर्निंग लिखा हुआ मिलता है आपको, और स्टार्ट लर्निंग के बाद में आप जिस भी सब्जेक्ट की चाहें वो क्लास देख सकते हैं। आप Technical Maths पे क्लिक करोगे तो मेरे फोटो के बाद में आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे, एक नेवी एयरफोर्स के लिए होगा, एक दूसरा NDA वाला सेक्शन होगा। आप NDA वाले सेक्शन में मेरी क्लास आएगी फाइव पी एम पे, और नेवी एयरफोर्स वाले के अंदर मेरी थ्री पी एम पर आपको क्लास लाइव शो हो जाएगी। टीम स्पेस R S sir ये हमारा Telegram चैनल है और इस Telegram चैनल को प्रत्येक बच्चा ज्वाइन कर लें, क्योंकि यहाँ पर क्लासेस के रिगार्डिंग कोई भी लिंक, अपडेट, इंफॉर्मेशन, जानकारी जो भी आपको जाना जरूरी होता है वो सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाती है। ठीक है बेटा, चलो जी।
हाँ भाई, जो भी मेरे सोल्जर्स जो क्लास में आ चुके हैं, मैं चाहूँगा एक बार पूरे जोश के साथ में कमेंट सेशन के अंदर टाइप करिएगा I love my parents, I love my parents, I love my parents. उसके बाद में हम स्टार्ट कर रहे हैं आज का तीन चीजें मैं बताऊँगा। एक तो रिफ्लेक्शन के बेसिस पर कुछ क्वेश्चंस आते हैं उनकी बात करेंगे, दूसरा आपका सबटेंडेड एंगल के बेसिस पर क्वेश्चन आता है उसकी हम बात करेंगे, तीसरी हम बात करेंगे डायरेक्शन रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती हैं उनके बारे में हम आज के इस सेशन के अंदर बात करेंगे। क्योंकि बेटा यहाँ से जो तीन चार क्वेश्चंस आते हैं, दो तीन क्वेश्चन जो आते हैं वो हमने पूरे पूरे जो क्वेश्चंस है वो सही करने हैं बेटा, है ना। चलो उसके बाद में मैं कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर आया हूँ, वो आपको मैं सोल्व करवाऊंगा। हम्म, चलो जी, सबसे पहले हम रिफ्लेक्शन रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स है उन्हीं के बारे में बात कर लेते हैं। रिफ्लेक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम्स, परावर्तन संबंधी, परावर्तन संबंधी जो प्रॉब्लम्स आती है उनका निपटारा किस तरीके से करते हैं। जैसे आप समझ के देखना कि कैसे ऐसे जो क्वेश्चंस होते हैं उनको हैंडल किया जाता है, ऐसे क्वेश्चंस को किस तरीके से हैंडल किया जाता है, जरा समझना। कई बार आपको ऐसा दे रखा होगा कि जैसे ये आपके पास एक पानी की झील है, है ना, एक पानी की झील है, यहाँ पर ये पानी की झील है, ये पानी की झील का लेवल है, और इस पानी की झील के लेवल से यहाँ से कोई भी ए डिस्टेंस, ए डिस्टेंस ऊपर कोई ऑब्जर्वर खड़ा है, पानी की झील है, इसके लेवल से ए मीटर की ऊंचाई पर कोई इंसान यहाँ पर खड़ा है, ऑब्जर्वर खड़ा है, और यहाँ पर कोई चीज जो है, यहाँ पे जो कोई भी चीज लगी हुई है उस चीज का वो एलिवेशन एंगल देखता है। एलिवेशन एंगल जो है, इसका एलिवेशन एंगल वो है सर अल्फा, ये है एलिवेशन एंगल जो क्या है आपके पास अल्फा। ये तो आपके पास ये ऑब्जेक्ट है, सुनना बेटा ध्यान से, ये झील है, है ना, ये पानी की भरी हुई झील है, और इस झील के अंदर, इस झील की सतह जो है आपका सरफेस है, उससे ए डिस्टेंस ऊपर ए मीटर की ऊंचाई पर कोई ऑब्जर्वर यहाँ पर बैठा हुआ है, और ऑब्जर्वर कोई भी एक आइटम है उसका elevation angle alpha degree assume करता है, अल्फा डिग्री पाता है। सेम टू सेम ये जो आपके पास ऑब्जेक्ट यहाँ पे लिखा हुआ है, उस ऑब्जेक्ट का इस के अंदर जो इमेज बनेगा वो उतनी ही डिस्टेंस पर बनेगा जितनी दूरी पर ऑब्जेक्ट रखा हुआ है। इस ऑब्जेक्ट का इमेज बन रहा है, यहां पर इमेज बन रहा है, इस इमेज के साथ में इस ऑब्जर्वर का जो एलिवेशन एंगल है या एंगल ऑफ डिप्रेशन जो है वो आपके पास बन रहा है अगर बीटा, तो ऐसे केसेस के अंदर आपको ये पूछा जाता है कि सर इसकी जो हाइट है, जो यहां से लेकर यहां तक सरफेस से जो इसकी हाइट है वो कितनी होगी। जरा समझना, सरफेस से हाइट कितनी होगी। ये जो हाइट ऑब्जेक्ट है ये आपके पास क्या है, इमेज है। ये वाली हाइट जो इसकी सरफेस से है वो ही हाइट आपके पास इसकी इमेज से होगी, इमेज से होगी। तो ऐसे केसेस को किस तरीके से सोल्व किया जाता है, ऐसे केसेस के लिए हम आपको एक फॉर्मूला दे देते हैं कि सर जब भी आपको ये हाइट निकालनी हो, जब भी आपको ये हाइट निकालनी हो तो उसके लिए आप ये वाला फॉर्मूला यूज कर लें, A sine alpha plus beta, A sine alpha plus beta upon sine alpha minus beta या बीटा माइनस अल्फा, ठीक है, साइन बीटा माइनस अल्फा, यहाँ पे बीटा माइनस अल्फा लिख लेना, हम्म, यहाँ पर होगा बीटा माइनस अल्फा लिख लो। ये फॉर्मूला है आपके पास इस ऑब्जेक्ट की यदि आपको सरफेस से हाइट निकालनी हो तो इसका फॉर्मूला। एक बार तो ये जो क्वेश्चन है, ये वाला जो क्वेश्चन है वो आपका डायरेक्ट एग्जाम के अंदर आ चुका है प्रीवियस ईयर एग्जाम में। मैं जब आपको नमूनों के साथ में क्लियर कराऊंगा और बढ़िया अच्छे तरीके से आपको समझ में आ जाएगा। फिर से सुनना, यहाँ पर क्या है कि सर ये है आपके पास, या तो रिवर मान लिया हमने या फिर हमारे पास कोई भी झील मान ली है ना, ये सरफेस है, वाटर की सरफेस है, और इस वाटर की सरफेस से ए मीटर की ऊंचाई पर कोई ऑब्जर्वर खड़ा है। वो जो ऑब्जर्वर है यहाँ पे देखता है कि सर इस आइटम का एलिवेशन एंगल है वो अल्फा पाता है। सेम यहीं से वो आदमी देखता है कि इसका रिफ्लेक्शन जो यहाँ पर हो रहा है, इस आइटम का रिफ्लेक्शन जो पानी के अंदर होगा, जो इमेज बनेगा यहाँ पे, इसका एंगल ऑफ डिप्रेशन वो बीटा अज्यूम करता है। तो ऐसे केस में आपको इसकी सरफेस से कितनी हाइट है वो हाइट कैलकुलेट करने के लिए फॉर्मूला है h बराबर A sine alpha plus beta upon sine beta minus alpha है। क्लियर है बेटा? हाँ। अब बेटा इसके बेसिस पर एक नमूना मैं आपको क्लियर करा दूं कि इसके बेसिस पर कैसे क्वेश्चंस आते हैं, वो जरा समझने की कोशिश करिए आप लोग। जैसे मैं कहूं कि सर एक समुद्र है, एक पानी की झील है, है ना, ये पानी का झील है, और इस पानी की झील से 10 मीटर ऊंचाई पर एक आदमी यहाँ पर पेड़ पे बैठा हुआ है। यहाँ पे 10 मीटर ऊंचाई पर एक पेड़ है, है ना, यहाँ पर एक ऑब्जर्वर बैठा है, इस पेड़ के ऊपर एक आदमी बैठा है, और इसकी जो यहाँ से लेकर हाइट जो है वो है 10 मीटर। और सर यहाँ पर एक हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, है ना, हेलीकॉप्टर उड़ रहा है, और इस हेलीकॉप्टर का ये जो एलिवेशन एंगल यहाँ से अज्यूम करता है वो एलिवेशन एंगल है सर 30 डिग्री, ये एलिवेशन एंगल है 30 डिग्री। और इसके रिफ्लेक्शन का, इसके रिफ्लेक्शन का जो पानी के अंदर इसका रिफ्लेक्शन बनेगा उसके साथ में एंगल ऑफ डिप्रेशन जो है वो है 60 डिग्री। तो आपको बताना है कि इस हेलीकॉप्टर की समुद्र तल से जो ऊंचाई है वो कितनी है, इस हेलीकॉप्टर की समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है, बताओ फटाफट। इस हेलीकॉप्टर की समुद्र तल से कितनी ऊंचाई है वो आपको बताना है। ये आते हैं, इस टाइप के सवाल आते हैं आपको जब आपको रिफ्लेक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम्स पूछी जाती है। बताओ भाई कितना आएगा। बहुत सीधी सी बात है, केवल फॉर्मूला ही तो बताना है। बताइए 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 फटाफट से। फॉर्मूला लिखा रखा है कि जब भी आपको समुद्र तल से अगर ऊंचाई चाहिए हो तो आप h बराबर फॉर्मूला क्या लगाओगे कि a sine alpha plus beta, alpha plus beta.
और यहाँ पर साइन बीटा माइनस अल्फा, ठीक है, ये फॉर्मूला लगा दो। सीधी सी बात है, एच का वैल्यू निकाल लो, ए का वैल्यू कितना है 10, sine alpha plus beta, alpha का वैल्यू 30, बीटा का वैल्यू कितना है 60, अपॉन नीचे आपके पास आ जाएगा 30 माइनस साठ माइनस का 30 आ जाएगा, तो यहाँ पे तो 90 हो गया, 90 का वैल्यू 1, नीचे आपके पास 30 आएगा जिसका वैल्यू कितना होगा वन अपॉन टू होगा, ये 2 आपका ऊपर चला जाएगा तो आंसर जो आपके पास आ जाएगा वो कितना आएगा 20 मीटर आ जाएगा। एच जो आपके पास आएगा वो कितना आएगा 20 आ जाएगा। बात समझ में आ गई। रिफ्लेक्शन रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स होती है उनका सॉल्यूशन हम इस तरीके से करते हैं। चलो जी, अगर आपके पास एंगल सबटेंडेड के बेस पर आ जाता हो, angle subtended, subtended, angle subtend के अंदर और एलिवेशन एंगल बनाने में क्या फर्क है वो जरा समझना कि कितना कोण अंतरित करता है, कोण अंतरित, कोण अंतरित करना और एक एलिवेशन एंगल बनाना दोनों की अलग-अलग चीजें हैं, दोनों ही अलग-अलग चीजें हैं। आप जरा समझने की कोशिश करिए। जैसे मैं कहूं कि सर ये हमारे पास कुछ कोऑर्डिनेट सिस्टम है, है ना, और ये जो लाइन है, एक तो मैं कहूं कि ये जो पॉइंट है यहाँ पर कोई ऑब्जर्वर है और उस ऑब्जर्वर का यहाँ से एलिवेशन एंगल जो है वो तो एलिवेशन एंगल तो ये होता है, ये होता है आपका एलिवेशन एंगल जो होता है उन्नयन कोण। लेकिन यदि मैं कहूं कि सर आदमी की ऊंचाई को यदि हम ज्यादा कंसिडर कर लें, आदमी की ऊंचाई को यदि हम ज्यादा कंसीडर कर लें तो इसकी हाइट के द्वारा, इसकी हाइट यहां से यहां तक, इसके द्वारा मूल बिंदु पर अंतरित किया गया जो कोण है, इसकी हाइट के द्वारा मूल बिंदु पर अंतरित किया गया कोण, ये होता है आपके पास एंगल सबटेंडेड होता है। क्या होता है? एंगल सबटेंडेड, अंतरित किया गया कोण होता है, ये वाला अंतरित किया गया कोण होता है, ठीक है। तो ऐसे रिलेटेड, ऐसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं वो क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं वो जरा देखना आप। इसका एक एग्जांपल हम कवर करवाते हैं आपको, और वो एग्जांपल इस तरीके से है, बहुत बार ऐसा क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ लिया जाता है, ठीक है। जैसे अगर मैं कहूं कि एक आपके पास 80 मीटर की मीनार है, ये आपके पास 80 मीटर ऊंची एक मीनार है, ठीक है, ये मीनार है, और इस मीनार की जो हाइट है, मीनार की जो हाइट है वो है सर 80 मीटर, 80 मीटर, और इस मीनार के ऊपर एक झंडा लगा हुआ है सर 20 मीटर का। इस मीनार के ऊपर 20 मीटर ऊंचाई पे एक झंडा लगा हुआ है, है ना, ये 20 मीटर यहां से यहां तक आपको दे रखा है, 20 मीटर ऊंचा एक झंडा लगा हुआ है। आपको इसके अंदर ये दे रखा है कि अगर कोई ऑब्जर्वर यहां पर खड़ा हो, कोई भी ऑब्जर्वर अगर यहां पर खड़ा है, तो इसका मीनार के टॉप पॉइंट से, मीनार के टॉप पॉइंट से जो एलिवेशन एंगल है वो है बीटा, लेकिन सर इस झंडे के द्वारा, इस झंडे के द्वारा यहाँ से यहाँ तक है ना, इस झंडे की लंबाई के द्वारा इस ऑब्जर्वर की आँखों पे अंतरित किया गया कोण, इस झंडे के द्वारा, इस झंडे की लंबाई के द्वारा ऑब्जर्वर की आँखों पे अंतरित किया गया जो कोण है वो दे रखा है हमारे को अल्फा, ठीक है। तो आपको इसके अंदर कैलकुलेशन जो करी जाए वो आपको किस तरीके से कैलकुलेशन करी जाए, सर यहाँ से लेकर यहाँ तक इसकी जो डिस्टेंस दे रखी है वो है 50 मीटर। सुनना बेटा सवाल को फिर से, 50 मीटर ऊंचाई की एक मीनार है जिसके ऊपर 20 मीटर ऊंचाई का एक झंडा लगा हुआ है। इस मीनार से 50 मीटर की दूरी पर स्थित किसी ऑब्जर्वर का इस मीनार के टॉप पॉइंट से एलिवेशन एंगल है बीटा, एलिवेशन एंगल कितना है बीटा, और इस झंडे के द्वारा, इस झंडे की जो लंबाई है, फ्लैग की जो लेंथ है, उसके द्वारा इस ऑब्जर्वर की आईज के साथ में सबटेंडेड एंगल, मैंने कहा था सबटेंडेड एंगल ऐसे बनता है, ये अंतरित किया गया कोण है अल्फा। तो आपको क्या बताना है, आपको ये बताना है इस केस के अंदर आपको कोई भी मेजरमेंट यदि पूछ लिया जाए तो वो मेजरमेंट हम किस तरीके से कैलकुलेट करेंगे। आपको इस केस के अंदर पूछा है कि अल्फा का वैल्यू बताओ सर, अल्फा का वैल्यू कितना होगा इस केस के अंदर, आपको ये पूछा है अल्फा का वैल्यू बताओ कितना होगा। तो बेटा इसे सवाल के अंदर सुनना आप, आप पहले ये छोटा वाला जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल के अंदर फॉर्मूला लगाओ। इस छोटे वाले ट्रायंगल में यदि आप टेन बीटा का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं तो टेन बीटा बराबर क्या होगा कि सर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, लंब बटे आधार, मतलब 50 80 बटे 50, जो कितना आएगा आठ बटे पांच आ जाएगा। सर ये तो टेन बीटा का वैल्यू आ गया, आ गई बात समझ में? हाँ, टेन बीटा का वैल्यू आ गया सर आठ बटे पांच। अच्छा आप मुझे बताओ ये पूरा एंगल कितना है, ये एंगल तो है सर अल्फा, ये वाला एंगल है बीटा, तो पूरा एंगल क्या हो गया अल्फा प्लस बीटा। तो ऐसे केस में टेन अल्फा प्लस बीटा बराबर ये पूरा एंगल, तो ये पूरा ट्राइंगल आपको काम में लेना है। इस पूरे ट्राइंगल में टेन अल्फा प्लस बीटा बराबर परपेंडिकुलर, लंब कितना है 80 और 20 कितना 100, बराबर लंब बटे आधार, आधार कितना है आपके पास, तो इसका मतलब ये आ जाएगा आपके पास। तो यहाँ से आपको क्या करना है, टेन अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला इसके अंदर अप्लाई करना है। टेन अल्फा प्लस बीटा का फॉर्मूला जब आप अप्लाई करोगे तो वो आएगा टेन अल्फा प्लस का tan beta upon one minus tan alpha into tan beta, और इक्वल टू आपको कितना गिवन है कि सर वो आपको गिवन है दो। यहाँ से आप वैल्यू रखिए, टेन बीटा का वैल्यू रखिए, इसको सोल्व कर दो, अल्फा का वैल्यू निकालो। क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहा हूं मैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो tan alpha plus tan beta और इक्वल टू टू, टू इससे मल्टीप्लाई हुआ, माइनस का two into tan alpha into tan beta. Clear? यहाँ पर आप वैल्यू रख दो, टेन बीटा का वैल्यू रख दो, टेन अल्फा का वैल्यू निकालना है। तो टेन अल्फा का वैल्यू जब आप इसमें कैलकुलेट करोगे, चलो मैं एक साइड ही कैलकुलेट करता हूँ, इसको इधर ट्रांसफर कर लेता हूँ और टेन अल्फा कॉमन ले लेता हूँ, जो कितना बचेगा वन प्लस का टू टेन बीटा बचेगा, और इस टेन बीटा को इधर ट्रांसफर कर देता हूँ, टू माइनस टेन बीटा। आप क्या कर दो सर, इसका डिवाइड कर दो, one plus two tan beta का डिवाइड कर दो, One plus two tan beta का इसमें डिवाइड हो जाएगा और आप इसको सोल्व कर लो, टेन अल्फा का वैल्यू आ जाएगा। अब आप कर लो कि कितना आंसर आता है, बताओ भाई कितना आंसर आ रहा है। टेन अल्फा का वैल्यू कितना आएगा इस केस के अंदर, टेन अल्फा का वैल्यू कितना आएगा बताओ, <coughs> जल्दी बोलो, टेन अल्फा का वैल्यू निकालो जल्दी से। कितना आया? एक बटे तीन, दो बटे इक्कीस, दो बटे इक्कीस, आधे आधे से ज्यादा बच्चों की तो दो बटे इक्कीस आ रहा है। केवल यहाँ से आपको केवल सोल्व करना, टेन बीटा का वैल्यू रखना है और टेन बीटा का वैल्यू आपको कितना दे रखा है, आठ बटे पांच। आठ बटे पांच को जब आप सोल्व करोगे तो ऊपर आएगा आपके पास दो बटे पांच, ऊपर तो आएगा दो बटे पांच, नीचे जब आप रखोगे आठ बटे पांच तो वो आएगा आपके पास इक्कीस बटे पांच, है ना। तो इसका मतलब सही आंसर जो आएगा वो आएगा दो बटे इक्कीस। टेन अल्फा का वैल्यू दो बटे इक्कीस आएगा सर, टेन अल्फा का वैल्यू आएगा दो बटे इक्कीस। क्लियर? तो ये सबटेंडेड एंगल में और एलिवेशन एंगल में दोनों में फर्क है। सबटेंडेड एंगल तो इस अकेले का यहां से बना हुआ एंगल है और एलिवेशन एंगल ये पूरा एंगल होता है, ठीक। बस इतना आपको ध्यान रखना है। कई बार ऐसा आ जाता है मकान की खिड़की से सबटेंडेड एंगल आ जाता है, है ना, तो वो क्वेश्चन मैं आपको और करवा दूंगा, तो वो सारी चीजें आप ध्यान रखोगे। ऐसे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अब आ जाओ सर, सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट एक सवाल आया हुआ है, वो दो बार सवाल आया हुआ है, है ना, दो बार एक सवाल आया हुआ है और वो क्वेश्चन इस तरीके से है, direction related problems, direction related problems. हाँ जी सुनना बेटा, डायरेक्शन रिलेटेड। तो बेटा जब भी आपके पास कभी आ जाता है कि कोई आदमी जहां पे खड़ा हुआ है उससे डायरेक्शन आपको ईस्ट दे दी जाती है, कई बार नॉर्थ दे दी जाती है, कई बार साउथ दे दी जाती है, कई बार वेस्ट दे दी जाती है। तो ऐसा डायरेक्शन रिलेटेड जो क्वेश्चन आए तो उसको हैंडल करने का तरीका यह है, आप हमेशा जो डायग्राम बनाओगे वो डायग्राम इस तरीके से बनाओगे, डायरेक्शन इस तरीके से माननी है, इधर हमेशा आपको ईस्ट मानना है, इधर हमेशा आपको वेस्ट मानना है, इधर हमेशा आपको नॉर्थ मानना है, इधर हमेशा आपको क्या मानना है, साउथ मानना है, ठीक है। अब उसके बाद में एंगल्स का मेजरमेंट, जैसे आपके पास जो क्वेश्चन होते हैं वो क्वेश्चन किस तरीके से होंगे वो भी मैं बता दूं आपको। ऐसा दे रखा होगा कि मूल बिंदु जो है आपके पास वहां पे एक टावर खड़ा है, मूल बिंदु के ऊपर एक टावर खड़ा है। जैसे अब यहाँ पे मैं टावर खड़ा करूंगा तो वो बनाना थोड़ा मुश्किल है, I think मैं कोशिश करता हूं आपके पास बनाने की, जरा समझना बेटा, है ना। जैसे ये आपका जो थ्री डी है उसके अंदर आपको अज्यूम करना पड़ेगा, जैसे यहाँ पर मूल बिंदु के ऊपर एक टावर खड़ा हुआ है ना, ये मूल बिंदु के ऊपर एक टावर खड़ा है, तो उस मूल बिंदु पे जो टावर है वो तो आपका इधर इस तरीके से खड़ा होगा, सही है ना। मूल बिंदु के यहाँ के ऊपर जो टावर खड़ा होगा वो इस तरीके से खड़ा होगा और इनके जो एंगल्स होंगे वो इस तरीके से मेजरमेंट हमारे को करने पड़ेंगे, ठीक है, दोनों के मेजरमेंट इस तरीके से, लेकिन वो यहाँ पर बनाना थोड़ा पॉसिबल नहीं है तो मैं इस तरीके से बना रहा हूँ इसको। समझना कि सर ये यहाँ पे टावर खड़ा है, अब ये टावर जो खड़ा है वो एक्चुअल के अंदर इस तरीके से खड़ा है, इस तरीके से खड़ा है, लेकिन उसको बनाना पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पे 2D के अंदर मैंने टावर को इस तरीके से बना दिया। इस टावर का ये जो साउथ डायरेक्शन है, साउथ डायरेक्शन है, उसके साथ में एलिवेशन एंगल, ये टावर है सर, ये ओ, ये पी, ये जो ओपी है वो हमारे पास क्या है, टावर है। एपी ओपी हमारे पास एक मीनार है, एक टावर है ना। और उस मीनार का जो टॉप पॉइंट है, मीनार का जो टॉप पॉइंट है, उसकी साउथ डायरेक्शन के साथ में एलिवेशन जो एंगल है वो हमने क्या मान लिया, अल्फा। एलिवेशन एंगल हमने मान लिया अल्फा। सेम अगर ये जो टावर यहाँ पे जो खड़ा है बेटा कैसे बनेगा जरा समझना, दोनों डायरेक्शन से सर किस तरीके से बनेगा। जैसे मैं कहूँ कि सर ये टावर अगर यहाँ पे खड़ा है तो यदि मैं इस नीचे वाले पॉइंट से अगर देखता हूं तो ये पेन को आपको इस तरीके से रखना पड़ेगा, ये जो एंगल है ये पूरा यहाँ पे आपको एंगल अलग नजर आ रहा है, जबकि यहाँ पर जो एंगल है वो 90 है, यहाँ पर एंगल जो है ना वो 90 है, क्योंकि डायग्राम में बनाना पॉसिबल नहीं है, ठीक है। अगर मान लो कि मैं कहूं कि एक पॉइंट अगर ईस्ट में है, ईस्ट वाला पॉइंट, ईस्ट वाले पॉइंट का इस मीनार के टॉप पॉइंट से एलिवेशन जो एंगल है वो है बीटा, एलिवेशन एंगल कितना है बीटा, और इन दोनों के बीच में यदि हम डिस्टेंस को मान ले डी मान ले, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस को मान ले डी, तो ऐसे केस में हमारे को डी अल्फा बीटा में क्या रिलेशन है, ये जो आपका टॉप है मीनार जो है, इस मीनार की जो हाइट है, इनमें क्या रिलेशन हमारा बनेगा, तो वो मैं आपको क्लियर करवा रहा हूं कि वो किस तरीके से बनेगा। इन सब के अंदर जो रिलेशन आपका बनेगा वो रिलेशन बनेगा बेटा डी स्क्वायर बराबर डी स्क्वायर बराबर H square into cot square alpha plus आपका कोट स्क्वायर बीटा। ये रिलेशन आपके पास इस डी एच अल्फा बीटा में बनेगा। जब भी आपके पास कोई दो डायरेक्शन, कोई दो डायरेक्शन 90 डिग्री पे के अगर ऊपर दे रखी है और उन दोनों के बीच में डिस्टेंस आपको डी दे रखी है, टावर की ऊंचाई आपको एच दे रखी है, यहाँ पे साउथ पे जो पॉइंट है उसका एलिवेशन एंगल अल्फा है, ईस्ट के ऊपर जो पॉइंट है उसका एलिवेशन एंगल अगर बीटा है, तो ऐसे केस में डायग्राम आपको इस तरीके से बनाएगा बेटा, ठीक है, क्लियर। <laughs> तो बेटा ये आपके पास फॉर्मूला है, इस फॉर्मूले का NDA के एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आया था, इस फॉर्मूले का NDA के एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आया था, ठीक है। अब बेटा ये जो क्वेश्चन है वैसे अलग अलग डायग्राम बना के अगर मैं बताऊं आपको अलग अलग डायरेक्शन से तो वो इस तरीके से बन सकता है। एक डायरेक्शन से बनाना तो क्या है कि बहुत पॉसिबल होता है, ठीक है। जैसे मैं कहूं कि सर मान लो कि यही टावर है, है ना, यही टावर है, इसी डायरेक्शन के अंदर कोई टावर है और उस टावर का अगर मैं यहां से एलिवेशन एंगल देखूं तो वो क्या हो जाएगा, अल्फा हो जाएगा, है ना। ये मेरे पास ईस्ट है, ये टावर पूरा खड़ा है, ये नॉर्थ डायरेक्शन है, जबकि ये नॉर्थ में नहीं है, ये टावर इस तरीके से खड़ा, मैंने इस तरीके से बना दी है, ये अल्फा एंगल है। और इसकी जो हाइट है टावर की वो हमने क्या मान ली, एच मान ली। इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है वो मैंने मान ली एक्स। तो इस ट्राइंगल में जब अपन टेन अल्फा का फॉर्मूला लगाते हैं, टेन अल्फा बराबर परपेंडिकुलर अपॉन बेस, लंब बटे लंब बटे आधार। यहां से एक्स की वैल्यू निकालो, एक्स बराबर आ जाएगा आपके पास एच कोट अल्फा आ जाएगा। एक्स के बराबर कितना आया, एच कोट अल्फा। ये तो ईस्ट डायरेक्शन से था। अगर मैं मान लो कि साउथ डायरेक्शन से इसको देखूं, ये है sir south direction, south direction, लेकिन टावर जब यहां पर इस तरीके से खड़ा है तो आपको इस तरीके से ही इसका डायग्राम बनाना पड़ेगा कि सर ये टावर हाल फिलहाल इस तरीके से ही आपको मानना पड़ेगा, जिसकी हाइट कितनी है एच, और इसके साथ में साउथ वाले पॉइंट के साथ में एलिवेशन एंगल कितना बना रहा है, बीटा बना रहा है। और ये आपको दे रखा है, आपको ये वाली जो डिस्टेंस है वो क्या मान लेनी है, वाई मान लेनी है। अगर आप इसके अंदर फॉर्मूला लगाओगे किसका, टेन बीटा का, तो वो क्या होगा कि सर परपेंडिकुलर अपॉन बेस होगा। यहां से आप y का वैल्यू कैलकुलेट करोगे तो वो क्या होगा, एच कोट बीटा होगा। आपको डायरेक्शन थोड़ा माइंड में सोचकर काम करना पड़ेगा बेटा, है ना। हाँ, माइंड में सोचकर काम करना पड़ेगा कि कैसे कैसे डायरेक्शन मानी। मेरे पास इतने कोई जुगाड़ है नहीं, अदरवाइज मैं आपको बता देता कि सारी डायरेक्शन थ्री डी के अंदर अज्यूम करवा के बता देता, है ना। चलो फिर भी मैं ट्राई करता हूँ, देखिए कुछ मिल जाए यहाँ पे, ऐसा तीन पेन मिल जाए तो काम हो जाए मेरा। एक और कोई जुगाड़ हो। हम्म, चलो देख लो, देखो शायद बन जाए तो, है ना बेटा। ये जो रिमोट बना हुआ है ना, ये जो रिमोट आपके पास बना हुआ है, इस रिमोट <laughs> थोड़ा जुगाड़ कर देता हूं मैं, जरा समझो, समझ रहे, दिख रहा है? हाँ, ये ये जुगाड़ है। ये मेरे पास साउथ डायरेक्शन है, ये टावर है, ये मेरे पास ईस्ट डायरेक्शन है, ठीक है। जरा ध्यान से देखना, तीनों आपको चीजें दिखनी चाहिए, तीनों 90 डिग्री के ऊपर है। एक आपके पास ऊपर जो मार्कर है वो है मेरे पास सर टावर, ये मेरे पास मान ली मैंने साउथ डायरेक्शन है, और ये मैंने मान लिया ईस्ट डायरेक्शन है। तो बेटा जैसे मान लो कि कोई पॉइंट अगर यहां पर है और वो अगर इस टावर को देखना चाहता है तो उसका जो ट्रायंगल बनेगा वो इस तरीके से बनेगा साउथ डायरेक्शन से, है ना। और ये जो एंगल अल्फा है, समझना, अल्फा एंगल जो है यहाँ वाला जो एंगल बना है वो है। अगर मान लो ये ईस्ट के ऊपर चला गया तो ईस्ट के ऊपर जो जाएगा तो एलिवेशन एंगल आपका टाइगर जो डायग्राम है वो इस तरीके से बन जाएगा, और इस तरीके से बन जाएगा तो बीटा जो एंगल दे रखा है वो ये दे रखा है। एक पॉइंट आपका यहाँ पे था, एक पॉइंट यहाँ पे था, दोनों के बीच में आप जरा देखना ये 90 डिग्री का ट्रायंगल और दिख रहा है यहाँ पे, है ना। तो ये इसी तरीके से हम इसको कुछ समझाने की कोशिश करेंगे सर। <laughs> हाँ भैया थ्री डी का जुगाड़ नहीं है मेरे पास और कोई। तो सर आप जरा देखिए कि ये जो पूरा डायग्राम था जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया वो ऐसा था, ये नॉर्थ डायरेक्शन है, ये आपकी ईस्ट डायरेक्शन है, ये आपकी वेस्ट डायरेक्शन है, ये आपकी साउथ डायरेक्शन है। एक पॉइंट यहाँ पे था, टावर आपका पूरा जो खड़ा था वो यहाँ पे था, इसके साथ में एलिवेशन एंगल अल्फा था, यहाँ पर जो पॉइंट था उसके साथ में एलिवेशन एंगल बीटा था, ये टावर की हाइट है एच, और इन दोनों पॉइंटों के बीच में जो डिस्टेंस है वो है हमारे पास डी। तो इन सब के अंदर जो रिलेशन है वो जो मैंने इस तरीके से बनाया था, आप जरा देखना, ये वाली डिस्टेंस मैंने x मान के काम में लिया, ये मैंने y मान के काम में लिया, तो under root x square plus y square, या ये 90 डिग्री का ट्राइंगल बना तो x square plus y square बराबर डी स्क्वायर। यहाँ पे दोनों का वर्ग करके यदि आप जोड़ते हो तो डी स्क्वायर बराबर आ जाएगा आपका h square cot square alpha plus cot square, ये हमारे पास फॉर्मूला आ जाता है। हाँ चलो देखता हूं मैं, शायद कहीं मिल जाए तो, थ्री डी का डायग्राम कहीं पर मिल जाए तो, थ्री डी शेप्स है तो सही भाई, हाँ है तो सही जुगाड़। एक मिनट, मैंने क्या है कि कभी इसको यूज नहीं करा भाई, बनेगा क्या इससे? ये 90 डिग्री पे नहीं है भाई, ये दिखेगा नहीं यार तुम्हें, रहने दो, उसी से समझ लो अभी तो। <laughs> उसी से समझ लो, वो ज्यादा बेटर है। हाँ समझ जाओ, भावनाओं को समझ जाओ। तो ये आपके पास इस, इस कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन आया था, जो जैसे अब आपको सामने जिक्र करूंगा जो क्वेश्चन आया था। अब अपन क्वेश्चंस देखते हैं एक बार, है ना। चलो जी, ये रहा वो क्वेश्चन, NDA 2019 के अंदर वो क्वेश्चन था, NDA 2019 के अंदर सवाल था। जरा इस सवाल को हम किस तरीके से करेंगे वो जरा देखो बेटा आप। ये सवाल था मेरे पास जो NDA के अंदर, NDA के एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन था। जरा समझिए सवाल को, समझिए कैसा है सवाल, क्या है तुम्हारे हाल। सर एच ऊंचाई की एक मीनार एक बिंदु ए से जो कि मीनार से सीधे दक्षिण में है, समझ रहा, जब भी डायरेक्शंस आपको दे रखी है तो हम डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग इस तरीके से काम करेंगे। ये नॉर्थ डायरेक्शन है, ये नॉर्थ डायरेक्शन है, ये आपकी ईस्ट डायरेक्शन है, ये आपकी साउथ डायरेक्शन है और ये आपकी वेस्ट डायरेक्शन है, है ना। एक मीनार खड़ी है और एच हाइट की मीनार है, ये एच हाइट की मीनार है, ये मीनार जिसको हमने क्या माना था, ओपी माना था, ओम प्रकाश माना था। और के बिंदु ए से जो मीनार के दक्षिण में है, ये रहा इस मीनार ये यहाँ पे खड़ी है ए से, ये मीनार यहाँ पे खड़ी है, ठीक है। ये मीनार जब यहाँ पे खड़ी है तो यहाँ पे जो पॉइंट है ना उसका एलिवेशन एंगल, जो एलिवेशन एंगल ये बन रहा है, ये एलिवेशन आपको यहाँ से और क्या दे रखा है, उन्नयन कोण, ये साउथ में था पॉइंट, उसके साथ में एलिवेशन एंगल कितना दे रखा है, एक्स। एक बिंदु बी जो कि ए से सीधे पूर्व में है, यहाँ ये ए पॉइंट है और इस ए पॉइंट से सीधे पूर्व के अंदर ईस्ट के अंदर एक पॉइंट है बी, और उसका एलिवेशन एंगल जो मीनार के साथ में बन रहा है वो कितना है, वाई है। आपको यदि ए बी बराबर जेड हो, ए और बी कहाँ है, ये ये वाली डिस्टेंस कितनी दे रखी है, जेड दे रखी है आपको, ठीक है। तो आपको बताना है निम्नलिखित में से कौन सा सही है, इनमें से कौन सा सही है, ये आपको बताना था। मैंने कहा था कि सर जब भी ऐसे 90 डिग्री पर अगर कोई आता हो तो दोनों के बीच में जो डिस्टेंस थी, जरा देखो समझो, मैंने क्या कहा था, डी स्क्वायर बराबर, ये फॉर्मूला मैंने लिखाया था, डी का मतलब यहाँ पे क्या है, डी स्क्वायर बराबर H square into cot square alpha plus cot square beta, ये वाला फॉर्मूला मैंने आपको लिखाया था। डी का मतलब जेड, तो इसका मतलब जेड स्क्वायर बराबर एच, एच का मतलब मीनार की height H square, cot square alpha, इसके साथ में एंगल जो बन रहा है अल्फा बराबर है एक्स, तो आ जाएगा स्क्वायर एक्स प्लस आपके पास आ जाएगा कोट स्क्वायर वाई। ये आपके पास इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, cot square x plus cot square y Z square के बराबर आएगा, है ना। अब बेटा आप इसके अंदर देखो, यहाँ पर हो सकता है कहीं टाइपिंग के अंदर एरर आ गया हो, लेकिन आपका जो सही आंसर होगा वो सही आंसर ये होगा, जेड स्क्वायर बराबर H square cot square x plus cot square y, ठीक है, प्लस आएगा बीच में। अगर एच स्क्वायर का वैल्यू आप कैलकुलेट करोगे एच स्क्वायर का, तो हो सकता है आपको मल्टीप्लाई डिवाइड करना पड़े। क्लियर? <laughs> यार थ्री डी में समझना पड़ेगा भाई साहब, मेरी मजबूरी है, क्या करूं। <laughs> चलो, ये सवाल था जो NDA 2019 में आया था डायरेक्शन का, ऐसे सवाल आए थे दो बार, इससे पहले भी एक क्वेश्चन ऐसा आ चुका था। और एक और सवाल जो बच्चों को परेशान कर रहा था वो सवाल था एक, ये बताऊं आपको, ये वाला सवाल ये भी लगा लो, NDA एनए 2021 के अंदर आया हुआ टॉप मोस्ट क्वेश्चन है। ऐसा क्वेश्चन NDA में दो बार आ चुका है बेटा। एक बार इस छह की जगह कितना था, नौ था, छह की जगह कितना आ गया था, नौ आ गया था। सेम क्वेश्चन आया था, छह की जगह नौ था बस। तो समझो सर सवाल का कॉन्सेप्ट क्या है। आपको दे रखा है छह मीटर लंबी एक सीढ़ी किसी ऊर्ध्वाधर ध्वज दंड के सिर से छह मीटर नीचे, एक ध्वज दंड लगा हुआ है सर ऐसा है ना, ये ध्वज दंड लगा हुआ है, ये मैंने मान लिया ध्वज दंड लगा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे झंडा लहरा देते हैं, ये ये लो जी झंडा।
अब क्या है कि सर एक सीढ़ी है, छह मीटर लंबी, सीढ़ी की लंबाई है छह मीटर। यहाँ से हमने इसके ऊपर एक सीढ़ी लगाई, ये लो जी, ये है हमारे पास क्या, सीढ़ी स्टेयर, ये है सर सीढ़ी, ठीक है। ये सर छह मीटर पहले ही रुक जाती है, यहाँ से यहाँ तक की जो लेंथ है वो है छह मीटर। और ये जो आपको गिवन है यहाँ से यहाँ तक जो सीढ़ी है, सीढ़ी की लंबाई भी कितनी है, छह ही दे रखी है। और आपको क्या दे रखा है, सीढ़ी के पाद बिंदु से, सीढ़ी का पाद बिंदु ये रहा, और इससे ध्वज दंड के शीर्ष, ये ध्वज दंड का शीर्ष है, इसके साथ में एलिवेशन एंगल, ये जो पूरा एंगल बन रहा है वो बन रहा है सर 75, ये पूरा एंगल बन रहा है 75, यहाँ से यहाँ तक ये पूरा एंगल 75 है सर। अब क्या करें सर, तो आप जरा समझना कि अगर ये जो मैंने जो ट्रायंगल बनाया है ये ध्वजदंड था, ये सीडी का पाद बिंदु था, इसके साथ में जो पूरा एंगल बन रहा था ये पूरा एंगल नहीं दे रखा है, यहाँ से यहाँ तक का एंगल हमारे को नहीं पता। तो अब आपको समझना है कि सर अगर ये छह मीटर है, ये छह मीटर है, तो ये जो त्रिभुज आपके पास बना वो कौन सा त्रिभुज बना कि सर ये तो समद्विबाहु त्रिभुज बना है ना, समद्विबाहु त्रिभुज बना, समद्विबाहु त्रिभुज है, और समद्विबाहु त्रिभुज में समान भुजा के सामने का कोण क्या होता है, बराबर। अब आप समझना बेटा, ये वाला कोण पिचहत्तर है, ये वाला कितना है 90, ये पूरे के अंदर पिचहत्तर है, ये 90, तो ये कितना कि सर ये तो 15 डिग्री तो बनेगा, तीनों कोणों का योग जो होता है वो 180 होता है, ठीक है। तो सर ये प्लस ये पूरा प्लस ये आपके पास 180 होगा। अच्छा सर इस वाले ट्रायंगल की अगर मैं बात करूं, इस ट्रायंगल में अगर ये 6 था तो 6 के सामने का एंगल 15 है, तो ये भी 6 है, तो इसके सामने का एंगल भी कितना होगा, 15 होगा। तो इसका मतलब ये पता चल गया कि ये एंगल कितना है, 15 है। बेटा समझना, ये वाला एंगल कितना था 15, और समद्विबाहु त्रिभुज में समान भुजा के सामने का कोण बराबर होता है, तो ये भी कितना चल गया 15। अब आप इससे ये अंदाजा लगा लोगे कि ये एंगल कितना बनेगा आपके पास, ये वाला एंगल कितना बना, ये पूरा एंगल यहां से यहां तक का 15 है और ये पूरा 75 है, तो यहां से यहां तक का एंगल पता चल जाएगा कितना है, 60 डिग्री है। बोलो बोलो, अरे पता चल गया 60 डिग्री, समझ में आ गया? चलो भाई नहीं आया तो वापस बना देता हूं, और तो क्या है, थोड़ा सा सीधी लैंग्वेज के अंदर समझाने की और कोशिश करता हूं, क्योंकि ये सवाल दो बार आ चुका है। यहाँ पे झंडा लगा हुआ है, ये लो जी, ठीक है। ये पूरा एंगल हमारे को दे रखा था 75 डिग्री, ये पूरा एंगल दे रखा था 75, ये 75, ये 90, तो ये कितना हुआ सर 15 हुआ। जब ये 6 है, ये 6 है, तो आपके पास ये समद्विबाहु त्रिभुज बना था, ये 15 है, तो ये भी कितना बन गया कि सर 15 बन गया। अगर ये 15 है, ये पूरा 75 है, तो ये कितना बन गया 60, यहां से यहां तक का एंगल बन गया 60। अब ये 6 है, ये 6 है, आप यहां से यहां तक का मेजरमेंट देख सकते हो क्या, यहाँ से यहाँ तक का मेजरमेंट तो छह दे रखा है, ये मेजरमेंट बताओ तो इसके अंदर इस ट्राइंगल में फॉर्मूला लगा दो आप साइन सिक्सटी का। साइन सिक्सटी बराबर साइन थीटा बराबर परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर ये जिसको क्या मान लूं मैं h, perpendicular upon hypotenuse, hypotenuse कितना है छह, तो h बराबर क्या आ जाएगा सिक्स इंटू साइन साठ, साइन साठ का वैल्यू अंडर रूट तीन बटा दो। जब आप इसको सोल्व करोगे तो तीन अंडर रूट तीन आएगा, थ्री रूट थ्री तो आपके पास ये आया, थ्री रूट थ्री आया, और इसके अंदर क्या जोड़ दो, छह जोड़ दो, six plus six plus three under root three, ये आपके पास क्वेश्चन का सही आंसर आ जाएगा, six plus three under root three. Same question CDSE में, ये क्वेश्चन भाई साहब आप ये मान के चलो बढ़िया लेवल के हर एक एग्जाम के अंदर पूछ लिया गया, आईआईटी मेंस तक में पूछ लिया गया यह सवाल। बताओ सेम डेटा, केवल जैसे यहाँ पर पिछली बार एक क्वेश्चन था नाइन मीटर का था, तो यहाँ पे छह की जगह नाइन आ जाएगा और कोई चेंजेस नहीं है, और एंगल भी 75 डिग्री दे रखा था। हाँ जी, अरे भाई बात समझ में आई क्या बताओ यार, बात समझ में आ गई क्या? आंसर आ गया डी ऑप्शन, डी ऑप्शन हमारा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, सिक्स प्लस, ठीक है। तो भाई ऐसे क्वेश्चन का ध्यान रखो, ऐसा क्वेश्चन अगर नाइन आ जाए और मेजरमेंट यदि आपके पास, चलो मैं मेजरमेंट चेंज कर दूं, एक क्वेश्चन लिखना भाई, मेजरमेंट यदि मैं थोड़े से चेंज कर दूं, इस सवाल को थोड़ा सा नाइन मीटर वाला बना दूं, तो आप इस सवाल की कैलकुलेशन जरा करिए और वो क्या होगी, किस बच्चे का सबसे पहले आंसर आता है। मैं अगर कहूं कि सर एक मीनार है और ये हमारे पास एक मीनार है, इस मीनार के ऊपर एक झंडा लगा हुआ है, इस मीनार के ऊपर एक झंडा लगा हुआ है और इस झंडे के बॉटम तक पहुँचने के लिए हमने एक सीढ़ी लगाई है और इस सीढ़ी की जो लंबाई है वो है सर नाइन मीटर, इस सीढ़ी की लंबाई है नाइन मीटर और इस सीढ़ी का जो फुट है वो उसके टॉप के साथ में साठ डिग्री का एंगल बनाता है, सिक्सटी डिग्री का एंगल अगर बनाता है, ये वाला पॉइंट यहाँ से इसके टॉप से ये पूरा एंगल सिक्सटी बन रहा है। तो आप मुझे ये बताओ कि सर ये नाइन मीटर है ना, ये भी नाइन मीटर नीचे तक पहुँच जाती है, ऐसा दे रखा है। आपको बताना है इस पूरे की लेंथ कितनी होगी, बताओ देखें, किसी में दम है तो बताओ फटाफट, बताओ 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 फटाफट से कितना आंसर आएगा। एंगल चेंज कर दिया मैंने, पहले 75 था, अब मैंने एंगल को चेंज कर दिया है। ये एंगल आपके पास कितना है, एंगल है आपके पास ये वाला पूरा एंगल 60 डिग्री है। अब बताई दो पूरे सवाल की लैंग्वेज एक बार मैं फिर से पढ़ देता हूं कि एक मीनार के ऊपर एक झंडा लगा हुआ है, एक ध्वज दंड लगा हुआ है और 9 मीटर लंबाई की एक सीढ़ी इस ध्वज दंड के टॉप पॉइंट से, ऊपरी सिरे से 9 मीटर नीचे तक पहुँच पाती है। ये जी इस सीढ़ी का पाद बिंदु ध्वज दंड के शीर्ष बिंदु के साथ में 60 डिग्री का कोण बनाता है, तो आपको इस पूरे ध्वज दंड की लंबाई बतानी है कितनी होगी, कितनी होगी बताओ फटाफट।
अब समझना। <laughs> अरे भाई कितना इजी लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करी है बेटा। सवाल जो है कुछ वो इस तरीके से है, आपको ये दे रखा है नाइन मीटर दे रखा है, ये दे रखा है आपको नाइन मीटर दे रखा है, और सर इसके साथ में ये जो पूरा एंगल बन रखा है वो है सिक्सटी डिग्री, ये दे रखा है, और आपको इस पूरे की लंबाई निकालनी है। जबकि आपको गिवन है सर यहाँ से यहाँ तक तो है नाइन मीटर, ये भी नाइन मीटर है। अगर मैं बात करूं कि सर ये सिक्सटी डिग्री है तो ये कितना होगा, नाइन्टी होगा। ये पूरा सिक्सटी है इस पूरे बड़े वाले ट्रायंगल में, तो ये कितने डिग्री का होगा कि सर ये तीस डिग्री का। ये वाला ट्रायंगल कौन सा बना कि सर ये ट्रायंगल तो आपका समद्विबाहु त्रिभुज है, आइसोस्केलस ट्रायंगल है। जब आइसोस्केलस ट्रायंगल में सेम साइड के सामने का एंगल बराबर होता है, ये नाइन के सामने तीस है तो इस नाइन के सामने यहाँ पे जो बनेगा वो कितना बनेगा, तीस डिग्री। जब ये वाला एंगल तीस है, ये पूरा साठ है, तो ये कितना बच गया कि सर ये तीस बच गया। ये वाला छोटे वाले ट्रायंगल में ये कितना बच गया, तीस बच गया। अगर सर ये वाला एंगल तीस है, ये आपके पास नौ है, तो ये हाइट नहीं निकाल सकते आप साइन का फॉर्मूला लगा के। साइन तीस बराबर, साइन तीस बराबर होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो यहां से h बराबर आ जाएगा नौ बटे दो आ जाएगा, मतलब h बराबर चार पॉइंट पांच आ जाएगा। H बराबर यहां से यहां तक की जो हाइट है वो आई हमारे पास चार पॉइंट पांच, तो आप मुझे बताओ पूरी हाइट कितनी होगी, नौ प्लस चार पॉइंट पांच, नाइन प्लस फोर पॉइंट फाइव, तो आंसर आ जाएगा तेरह पॉइंट पांच मीटर, आंसर आ जाएगा तेरह पॉइंट पांच मीटर। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई? तो ये सवाल दो बार आ चुका है nda के अंदर, सेम कॉन्सेप्ट का सवाल दो बार आ चुका है। चलो जी, nda 2021 में एक क्वेश्चन ये भी था, nda 2021 में एक क्वेश्चन आपका ये था जो मैंने आपको एंगल वाले कॉन्सेप्ट से करवाया था क्वेश्चन, एंगल वाले कॉन्सेप्ट से जो क्वेश्चन करवाया था सेम क्वेश्चन था, 45 और 60 का आपका बन रहा था। जरा समझने की बात है, पहले तो सवाल को पढ़ो। जब सूर्य का उन्नयन कोण एलिवेशन एंगल 45 डिग्री है, तब किसी टावर की परछाई 60 डिग्री उन्नयन कोण बनने वाली परछाई से एक्स मीटर ज्यादा है। जरा समझो कि सर जैसे ये कोई टावर है, ये कोई टावर है और इस टावर की जो शेडो पड़ेगी वो इधर आएगी, शेडो तो ग्राउंड पे पड़ेगी, हवा में थोड़ी रहेगी। इस टावर का जो शेडो है जब एलिवेशन एंगल 45 बन रहा है तब तो इतना शेडो है यहां से यहां तक, जब एलिवेशन एंगल 60 डिग्री बन रहा है तब आपके पास शेडो जो बनेगा वो इतना बनेगा। आपको दोनों के अंदर जो वेरिएशन है, दोनों के अंदर जो फर्क है वो कितना बता रखा है, एक्स बता रखा है। आपको टावर की ऊंचाई बता रखी है, टावर की ऊंचाई कितनी है सर, वो दे रखी है पांच इंटू तीन प्लस अंडर रूट तीन मीटर दे रखी है। आपको बताना है एक्स की वैल्यू किसके बराबर है, एक्स की वैल्यू किसके बराबर है। कितना सीधा सवाल था बेटा, बहुत ही सीधा सवाल था। आपको 45 का और 60 वाला केस याद आ जाना चाहिए, फटाक से याद आ जाना चाहिए कि सर 45 का और 60 का केस होता है ना, तब ये तो स्टैंडर्ड के अंदर अंडर रूट तीन होता है, स्टैंडर्ड सर यहां से यहां तक वन यूनिट होता है, और ये जो पूरा होता है ना यहां से यहां तक का स्टैंडर्ड में अंडर रूट तीन माइनस एक होता है, अंडर रूट तीन माइनस एक। बात समझ में आई आपके? आप जरा कंपैरिजन करिए सर, ये स्टैंडर्ड है, ये आपको गिवन है स्टैंडर्ड, ये अंडर रूट तीन यूनिट है, इसका मतलब कि सर अंडर रूट तीन यूनिट बराबर जो गिवन है, क्या गिवन है कि सर पांच इंटू तीन प्लस अंडर रूट तीन, इसमें से मैं अंडर रूट तीन कॉमन ले लूं यहां से, तो क्या बचेगा कि सर अंडर रूट तीन प्लस एक बचेगा। इसका मतलब सर अंडर रूट तीन यूनिट बराबर ये आया, इसको मैं इससे कैंसिल कर दूं तो इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू आ गई वन यूनिट, एक यूनिट बराबर है सर पांच इंटू अंडर रूट तीन प्लस एक, एक यूनिट बराबर है पांच इंटू अंडर रूट तीन प्लस एक। आपको कितने यूनिट निकालने हैं? आपको निकालने हैं अंडर रूट तीन माइनस एक यूनिट। क्यों? क्योंकि वही तो अक्स के बराबर है। अंडर रूट तीन माइनस एक यूनिट यदि आपको निकालने हैं, एक यूनिट का वैल्यू ये है, अंडर रूट तीन माइनस एक यूनिट निकालने के लिए इसको आप इससे मल्टीप्लाई कर दो तो आपके पास आंसर आ जाएगा पांच इंटू अंडर रूट तीन प्लस एक इंटू अंडर रूट तीन माइनस एक। जब आप सोल्व करोगे तो सही आंसर कितना आ जाएगा? दस आ जाएगा, बी ऑप्शन आ जाएगा। यूनिट्स के अंदर खेलना सीख लो। हाँ, ऐसे लल्लू सवाल को छोड़कर नहीं आएंगे एग्जाम में। और बेटा अगर आपने ये मन बना ही लिया है कि यार मुझे वास्तव में NDA क्लियर करना ही है, चाहे हर हाल में क्लियर करना है, मेरे पास कोई उपाय नहीं है, तो बेटा आपको पढ़ना पड़ेगा। काफी बच्चे अभी से ये पूछते हैं गुरुजी कौन कौन से चैप्टर छोड़े जाएं। बेटा छोड़ने के लिए तो पूरे चैप्टर ही है। जब क्वेश्चंस का लेवल पता आता है ना एग्जाम में, कई बार सेट थ्योरी से भी इतना तगड़ा सवाल बना देते हैं ना, जो आपका फेवरेट टॉपिक है वहां से भी क्वेश्चंस को बहुत अपर लेवल पे ले जाते हैं। आपको क्वेश्चंस का सिलेक्शन वो करना है, 120 क्वेश्चन एग्जामिनर 120 में से 120 नहीं दे रहा है आपको करने के लिए, आपको वो ये दे रखा है कि देख इनमें से सिलेक्शन कर ले, 70 65 तो कर ले, तेरा सिलेक्शन हो जाएगा। अब आप क्या करते हो, आप ये उम्मीद लगा, आप फर्स्ट रैंक लाने की सोच के जाते हो एग्जाम में, हम तो भाई इस लेवल से पढ़कर आए हैं कि 120 में से 120 फोड़ेंगे आज, और फिर तुम्हारे नंबर आते हैं कई 50 सही होते हैं, गुरुजी 20 माइनस में हो गए 25, जितने करते हैं उससे ज्यादा तो माइनस में हो जाते हैं। बेटा आप थोड़ा सा ये ध्यान लगाइए, जैसे आईआईटी का पेपर बनता है, यूपीएससी का पेपर बनता है, कोई लल्लू सवाल तो बनते नहीं है, कुछ क्वेश्चंस में आपको घुमा के दिया जाएगा। आप अगर उन क्वेश्चन को, जैसे इस सवाल को आपने देख लिया कि प्रीवियस ईयर में ऐसा पूछा गया था, एग्जाम में कोई क्वेश्चन इसी टाइप का आया तो वो क्लिक कर जाओगे आप सवाल को, समझ रहे हो बात। 120 में से अगर आप ऐसे क्वेश्चन से मुकाबला करके जाते हो, बैठते हो, तो आप आराम से 80 प्लस क्वेश्चंस को आराम से गिरा दोगे वहीं पर, ठीक है। लेकिन अगर ऐसे सवाल बोर्ड पे करवाए जाएं तुम भाग रहे हो भाई <laughs> और गुरुजी तुम तो हार्ड करवाते हो, हमारे तो समझ में नहीं आया, तो भाई साहब फिर एग्जाम में ये सवाल और ये सवाल ये कहां से आ गया, फिर बाद में अगली बार आओगे अरे सर ये तो आपने करवाया था वही आया, हाँ तुझे पता है लेकिन तू छोड़कर आया होगा एग्जाम में क्वेश्चन। <laughs> ये बात है। तो बेटा हमेशा ध्यान रखिए, जो क्वेश्चंस यहाँ पर हम करवा रहे हैं आपको इतने डेडिकेशन के साथ में करवा रहे हैं, तो हमारे हमने भी उम्मीदें लगा रखी होगी आपसे कि हमारे को भी सिलेक्शन चाहिए। कितने दिल जी जान से आप लोगों के लिए मेहनत कर रहे हैं, तो वो केवल और केवल सिलेक्शन के लिए। अगर मैं चाहता तो हाइट एंड डिस्टेंस को एक दिन में भी पढ़ा सकता था, लेकिन इस टाइप के सवाल आपसे नहीं होते फिर, ठीक है। जो डायरेक्शन वाला जो क्वेश्चन है वो आपसे नहीं होता। चलो कुछ और क्वेश्चंस की बात कर लेता हूं। एक डायरेक्शन का क्वेश्चन मेरे पास और है, वो भी मैं आपको क्लियर कराऊंगा क्योंकि वैसा क्वेश्चन भी आ चुका है सवाल। चलो जी, एक बार डायरेक्शन का क्वेश्चन है, हाँ ये रहा। एक बार इस सवाल को ध्यान से पढ़ लो, एक बार इस सवाल को, कड़वा सच है भाई यार मैं क्या करूं <laughs> मुझे बोलना पड़ जाता है, मजबूरी है। इस सवाल को ध्यान से पढ़ लो पहले कि एक व्यक्ति पूर्व में स्थित किसी मंदिर के उच्चतम बिंदु का उन्नयन कोण 60 डिग्री पाता है और उत्तर की ओर 240 मीटर चलने के बाद में उन्नयन कोण 30 डिग्री रह जाता है, तो मंदिर की ऊंचाई क्या होगी? ये डायरेक्शन वाले सवाल सर बहुत जबरे होते हैं, एक बार पढ़ लो सवाल को, आप थीम बना पाओ दिमाग में उससे पहले मैं बता दूं कि आपको जब भी डायरेक्शन आ जाए तो डायरेक्शन इस तरीके से आपको बनानी है। जैसे मान लो कि सर ये हमारे पास क्या है, ईस्ट है, ये हमारे पास क्या है, नॉर्थ है, ये हमारे पास क्या है, वेस्ट है, ये हमारे पास साउथ है। तो साउथ के बारे में तो कोई जिक्र नहीं किया गया है। अब आपको जो क्वेश्चन दे रखा है वो दे रखा है कि पूर्व के अंदर आदमी खड़ा है, यहाँ पे आदमी यहाँ पर खड़ा है स्टार्टिंग के अंदर, और इसके यहाँ पर पूर्व की साइड के अंदर एक मंदिर खड़ा है। अब भाई मंदिर खड़ा करना मुझे पब्लिश, मुझे एक्चुअल के अंदर इधर बनाना पड़ेगा, जबकि मंदिर जो खड़ा है ना, अगर आप इस तरीके से बनाओगे नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, है ना, और यहाँ पे मंदिर अगर खड़ा है यहाँ पे, अब कैसे बताऊं तुम्हें, चलो बता ही देते हैं। ये जो गोला है ना, ये गोला जो मैंने बनाया है ये है आपका मूल बिंदु, ठीक है। उस मूल बिंदु से बना लेता हूं मैं, डायग्राम बना देता हूं। ईस्ट दिख रहा है क्या? दिख जाएगा शायद, है ना, दिख रहा है? चलो कोई बात नहीं, सम, समझ लेना। ये जो बीच के अंदर पॉइंट है ना, ये तो मूल बिंदु है। इससे इस साइड के अंदर मैंने बनाया है ईस्ट, ऊपर बनाया है नॉर्थ, इधर बनाया है मैंने वेस्ट, और नीचे जो बनाया है वो साउथ। अब मैं इसको इधर खड़ा कर दूं। अब बताओ ईस्ट कौन सी साइड में गया? ईस्ट गया सर इस साइड के अंदर। मंदिर अगर ऐसे खड़ा है, अब मंदिर जो है ना वो ईस्ट की साइड में खड़ा है, ईस्ट की साइड में मंदिर, लो जी सर ये यहाँ पे मंदिर खड़ा है, ईस्ट की साइड में बनाया मैंने, ईस्ट की साइड में जाकर मंदिर बनाया। अब भाई इस मंदिर को मैं ऐसे बोर्ड पे कैसे खड़ा करूं? बोर्ड पे खड़ा नहीं कर सकता मैं, है ना। ऐसे खड़ा हुआ है मंदिर, अगर मूल बिंदु वाला आदमी अगर ऊपर झांक कर देखेगा तो उसको एलिवेशन एंगल नजर आएगा <laughs> है ना। मंदिर यहाँ पे है, अब मंदिर इस तरीके से ऊपर की तरफ खड़ा है, लेकिन बनाना पॉसिबल नहीं है, तो मैं इस तरीके से इसको बना देता हूं। ठीक है जी, ये मंदिर है। इस मंदिर की टॉप पोजीशन ये है। कोई आदमी जो यहाँ पे खड़ा है पूर्व की, इसके पूर्व की साइड के अंदर, ईस्ट साइड के अंदर जो मंदिर खड़ा है, उसके साथ में एलिवेशन एंगल जो इसका पाता है वो कितना है, 60 डिग्री है। फिर वो 240 यहां से टुटक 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 चलता है, यहां पे पहुंचता है। यहां पे पहुंचा ये आदमी, कितनी दूर चला सर ये? यहां से लेकर यहां तक 240 मीटर चला। उसके बाद में जब ये देखता है तो इसको एलिवेशन एंगल जो है इस आदमी का, इस टॉप का एलिवेशन एंगल वो कितना पाता है सर? वो पाता है 30 डिग्री। अब आप ये मत समझना गुरुजी ये 30 कैसे बना, बेटा वो देखेगा इस तरफ जाके देखेगा, थोड़ा सा घूम के देखना आप, तो आपको नजर आएगा 30 डिग्री का एंगल, तब ये वाला नजर आएगा। पहले 60 था, उसके बाद में क्या हो गया, 30 हो गया। तो आपको मंदिर की ऊंचाई बतानी है, मंदिर की ऊंचाई कितनी होगी। मंदिर की ऊंचाई को क्या मान लो, एच मान लो, ठीक है। मंदिर की ऊंचाई को क्या मान लो, एच। सर ये जो डिस्टेंस है जो पहले पूर्व के अंदर खड़ा था, उस डिस्टेंस को मैंने क्या मान लिया, एक्स मान लिया। पूर्व के अंदर जब खड़ा था मंदिर तो मैंने उसको एक्स मान लिया। नॉर्थ साइड में जाने के बाद में ये जो डिस्टेंस है ना वो मैंने क्या मान ली, वाई। बेटा यहाँ पे समझना, यहाँ पे 90 डिग्री है या 90 डिग्री है, <laughs> डायग्राम में बनाना पॉसिबल नहीं है जबकि 90 डिग्री है। तो ऐसे केस में आप जब इस वाले ट्राइंगल में, इस वाले ट्राइंगल में जब फॉर्मूला लगाओगे, जब ईस्ट साइड में मंदिर खड़ा है तो आप फॉर्मूला लगाओ टेन सिक्सटी का। टेन सिक्सटी बराबर क्या होगा sir, perpendicular upon base. Perpendicular है आपका एच और बेस कितना है आपके पास एक्स। यहां से एक्स का वैल्यू निकाल लो, एक्स बराबर होगा सर एच बटे अंडर रूट तीन होगा, एक्स बराबर होगा एच बटे अंडर रूट तीन। ये तो हमारे पास एक्स का वैल्यू आया। अगर मैं इस वाले ट्राइंगल में फॉर्मूला लगाऊंगा, इस वाले ट्राइंगल में, तो सर यहाँ 90 है, इस टेन तीस का फॉर्मूला यदि मैं लगाऊं टेन तीस का फॉर्मूला, टेन तीस बराबर क्या होगा कि सर परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर है सर मंदिर, और इसके बेस की पर जो लंबाई है उसको हमने क्या मान लिया, वाई मान लिया। यहां से वाई की वैल्यू निकालो, वाई का वैल्यू जब आप निकालोगे तो वो आएगा sir under root three H आएगा, ये वाई का वैल्यू आया। अब जरा देखना कि सर ये x, ये y और ये 240, ये तीनों 90 डिग्री पर है। यहाँ पर आपको पाइथागोरस प्रमेय लगानी है x, y और 240 में, तो वो होगा आपके पास y स्क्वायर बराबर 240 का होल स्क्वायर और प्लस आपके पास x का होल स्क्वायर। आपको x का और y का वैल्यू इसमें रखना है और h का वैल्यू निकालना है। x का value h upon root three, y का वैल्यू जब आप रखोगे तो ये आएगा सर थ्री एच स्क्वायर बराबर 240 का होल स्क्वायर और प्लस x का value h upon root three है, स्क्वायर करोगे तो h, h square upon three. इसको इधर ट्रांसफर करो, माइनस करो तो ये आ जाएगा आपके पास eight h square upon three बराबर दो सौ चालीस इंटू दो सौ चालीस, दो सौ चालीस का स्क्वायर इस तरीके से। तो सर ये इससे कटेगा आठ तिया चौबीस, और इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करो और यहां से h का वैल्यू निकाल लो कितना आएगा, तो ये आएगा आपके पास nine zero into two four zero का स्क्वायर रूट। बताओ कितना आएगा, कौन सा ऑप्शन मैच हो रहा है बताओ, कौन सा ऑप्शन आपका सही है बेटा। देखो मैं आपको बात बताऊं, ठीक है, सुनना मेरी बात को। अगर आपके आसपास में कहीं मंदिर हो ना, आप प्रैक्टिकली करना इस सवाल को, प्रैक्टिकली करना, सुनना कैसे करना है। मंदिर खड़ा है और आप जाना, आप इस तरीके से खड़े होना वहां पे जाके कि मंदिर आपको ईस्ट साइड में नजर आए, इधर की साइड में आपका मंदिर खड़ा हुआ है और मंदिर थोड़ा ऊंचा सा, आपने यहां से देखा भाई, यहां से देखा और यहां से देखा तो आपकी नजरों का मंदिर के टॉप पॉइंट से जो बना एंगल बना वो आपका एंगल कितना है, 60 डिग्री है। फिर आप क्या हुए, वहां से टुकुर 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 आप चले सर नॉर्थ साइड में। जब आप नॉर्थ साइड में, मतलब वहां पे थे पहले, जब आप नॉर्थ साइड में चलकर आए तो आप मंदिर को इधर थोड़ा सा तिरछा घूम के देखोगे जी, हैं, तो आपके पास एलिवेशन एंगल उसका 30 डिग्री मिला। अब 30 डिग्री मिला। अब आप जरा इस डायग्राम को इसी तरीके से समझने की कोशिश करो तो समझ में आएगा बेटा, हाँ, क्योंकि थ्री डी के अंदर बनाना मुश्किल है ये। <laughs> अब किस तरीके से बनाऊं बेटा मैं, ये थ्री डी का डायग्राम है, ये थ्री डी का डायग्राम किस तरीके से बनाऊं बताओ, आंसर निकालो कितना आंसर आएगा। 90 इंटू ट्वेंटी फोर, आंसर बताओ क्या आएगा। <laughs> मैंने आपको बता दिया किस तरीके से आपको करना है। मंदिर जब खड़ा है, मंदिर को मान लो ईस्ट डायरेक्शन के अंदर मान लो, फिर मंदिर के टॉप पोजीशन पे जाके देखो, मंदिर के टॉप से आपका कुछ एंगल बन रहा है। आप उसी पॉइंट से नीचे गर्दन झुकाई, टुकर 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 आप नॉर्थ साइड के अंदर चले गए और नॉर्थ साइड में चलने के बाद में मंदिर को ऐसा तिरछा देखा आपने, है ना, तब आपका एलिवेशन एंगल बन रहा था थर्टी डिग्री। अब आप करके देख लेना, ठीक है। सिक्सटी रूट, हाँ हाँ आम का पेड़ देख लो भाई <laughs> आम का पेड़ देख लो यार। इस डायग्राम को समझाने का और कोई तरीका नहीं है मेरे भाई, मेरे पास और कोई तरीका नहीं है, और कोई तरीका नहीं है। <laughs> किस तरीके से समझाऊं मैं? चलो एक बार और ट्राई कर लेता हूं मैं, एक बार और ट्राई कर लेता हूं, समझ में आ जाए तो बढ़िया बात, नहीं आए तो और भी बढ़िया बात, क्योंकि ये डायरेक्शन का क्वेश्चन एग्जाम में आ ही जाएगा। सुनना भाई, सर ये हमारे पास डायरेक्शंस थी, समझना बात को अब ध्यान से, गौर से, पूरा कॉन्सेंट्रेट करके इधर से समझो। सर ये है ओरिजिन, मूल बिंदु है, इधर की साइड में ईस्ट है, इधर की साइड में नॉर्थ है, और मंदिर जो है वो यहाँ पे है, मंदिर यहाँ पे खड़ा है। अब ये डायग्राम यार ऐसा नहीं है कि मैं मुझे ऐसा बताना पड़े, ये डायग्राम ऐसा है, फ्लैट है, ये डायग्राम फ्लैट है, बना दूं क्या फ्लैट इसको, वो भी बनाना मुश्किल है। <laughs> मंदिर यहाँ पे खड़ा है सर, यहाँ पे मंदिर है। आप जब यहाँ पे खड़े हो तो ये तो समझ के आ गया होगा कि इसके टॉप के साथ में जब मैं एंगल देखूं तो 60 डिग्री बनेगा। अब फिर आप नॉर्थ साइड में यहां से चलना, आप इधर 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 चले, यहां पे पहुंच गए। यहां पे चलने के बाद में मंदिर तो ऐसा था, मंदिर ऐसा था, पेन को समझो, अब तुम्हें कुछ दिख नहीं रहा भाई, मंदिर ऐसा था, यहां पे खड़ा था इसे आपने यहां से देखना पड़ेगा इस तरीके से, थोड़ा तिरछा देखना पड़ेगा इधर। तो बेटा आप जब देखोगे, तिरछा देखोगे तो वो एलिवेशन एंगल इस तरीके से बनेगा। ये आप जब इसको इससे मैच कराओगे तो ये तो 90 बनेगा, ये आपका 30 डिग्री बनेगा। <laughs> अब मंदिर जाना, भगवान से पूजा करना कि भगवान मुझे ये सवाल समझा दे, डायरेक्शन का मुझे पता नहीं चल रहा है, है ना। हाँ, और इसका आंसर निकाल लेना, ठीक है। इसके अंदर, इसके अंदर आपको जो पीडीएफ मिलेगी MY RISING INDIA पे, उसमें कुछ क्वेश्चंस मैंने और डाल रखे हैं आपकी प्रैक्टिस के लिए है वो क्वेश्चन, है ना। कुछ क्वेश्चन मैंने और डाल रखे हैं, देखो ये वाले क्वेश्चन और डाल रखे हैं, ठीक है। तो ये सारे जो क्वेश्चन है वो करना, क्योंकि आज इस क्लास का तो टाइम आपका हो चुका है, ठीक है। डायरेक्शन के अच्छे अच्छे क्वेश्चन डाल के लाया था, टाइम हो गया समझाने समझाने में, ठीक है बेटा। चलो जी <laughs> हाँ भाई चलो ध्यान रखना बेटा, आपको प्रैक्टिस करनी है MY RISING INDIA पे, मैं प्रैक्टिस कराऊंगा आप लोगों को। MY RISING INDIA Application के ऊपर हमारा प्रैक्टिस सेशन चलता है, और वो प्रैक्टिस सेशन के अंदर कल का जो प्रैक्टिस सेशन था उसके अंदर रैंक देख लो आप एक बार। गणेश चौहान तेरह क्वेश्चन करवाए थे, तेरह में से तेरह सही। कंपटीशन देखो। मोहम्मद साद, ये बच्चा हमेशा टॉप टेन में रहता है, तेरह में से तेरह क्वेश्चन सही।
सागर वर्मा तेरह में से तेरह, तीनों बच्चों की first rank, Anjani Gautam first rank, Hariban Singh first rank, Hrithik Kumar, ये बच्चा भाई साहब देखो कंपटीशन देख लिया एक तो, ये कल की रैंक है और कितने बच्चे लाइव थे, I think 600 plus student live थे कल के सेशन में, उन बच्चों में कंपटीशन देखो। ये बच्चा हरिभान सिंह एक क्वेश्चन में भी डाउट आ गया, गुरुजी ये सवाल कैसे हुआ? मतलब ये होते हैं जो जिन बच्चों को सिलेक्शन लेना होता है, जिनको डाउट आते ही गुरुजी को कॉल कर लिया, और भाई साहब को कुछ बच्चे क्या है वो एग्जाम के पास में कॉल करेंगे, हाँ गुरुजी गुरुजी पचास डाउट है बता दो, फिर गुरुजी भी कट <laughs> है ना, समझ रहे हो बेटा। डाउट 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 जब इकट्ठे हो जाएँगे ना तो इतने बड़े डाउट भर भर के डाउट बन जाएँगे ना, वो आपका डाउट में ही काम खत्म हो जाएगा। जब भी डाउट आए क्लियर कर लो। मेरा जो टाइमिंग है कॉल करने का जो टाइमिंग है, आप इस टाइम पर मुझे कॉल कर सकते हो, बेझिझक कॉल कर सकते हो। इस नंबर पे कॉल करिए, नंबर सेव कर लो, ठीक है। हमारी फैकल्टी में से किसी भी मेंबर, किसी भी आपको सब्जेक्ट में दिक्कत आती है आप कॉल करिए। ये सुविधा हमने आपको दे रखी है, तो बेटा सुविधा का फायदा उठाओ, फ्री फोकट की सेवा है, है ना। और कोई बच्चा ऐसा जरूरी नहीं है जो एप्लीकेशन पे पढ़ता हो कि नहीं पढ़ता हो, सारे बच्चे जिन बच्चों को डाउट आए आप कॉल करिए सर इस नंबर पे, ठीक है। हाँ चलो जी, अब एंगल बना के देखना, नहीं तो फिर बाद में कोई जुगाड़ करूँगा मैं तुम्हारे लिए। चलो आज की क्लास आपको कैसी लगी, मिलता हूं आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद। कल एक नया टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे और वो होगा ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशंस। बेटा ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन तो पढ़ा दिया ना मैंने, आईटीएफ, ओहो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, तीन चार सवाल आते हैं एग्जाम में। All the best, love you guys, जय हिंद।